सो हे दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों यहाँ पे आज हम लोग बात करने वाले mi mix alpha के बारे में, इनफैक्ट unboxing करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप लोगों ने काफ़ी सारे डिटेल्स सुने होंगे इसी स्मार्टफोन से रिलेटेड, तो मैंने सोचा आपको एक unboxing करके दिखाई देता हूँ कि आपको क्या कुछ मिल जाएगा बॉक्स में। तो यहाँ पे वीडियो पे पूरा बने रहना, सारा specification भी बताऊंगा और इंडिया के बारे में सारा डिटेल्स देने वाला हूँ। और हाँ गाइस, ये ऑफकोर्स चाइनीज वेरियंट होगा जो कि अभी मैं आपको दिखा सकता हूँ। तो यहाँ पे वीडियो पे पूरा बने रहिए, सारा डिटेल्स दूंगा। और हाँ गाइस, वीडियो पे क्लिक कर ही लिया तो ऐसे लाजवाब वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आइए गाइस शुरू करते हैं इसका unboxing. तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे मी का जो बॉक्स है mi mix alpha का, ऐसा कुछ ब्लैक कलर में है। यहाँ पे चारों तरफ आप देख सकते हो, अगर इसको टर्न करके मैं दिखाऊं तो यहाँ पे कुछ ज्यादा कुछ मेंशन नहीं है। नीचे के साइड में थोड़ा कुछ यहाँ पे specification मेंशन है, प्राइसिंग वगैरह मेंशन है, जो कि अभी ज़्यादा डिटेल्स मैं आपको आगे चल के बता दूंगा। तो फटाफट से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे नीचे की तरफ आपको एक सेक्शन मिल जाता है जिसको कि मैं हटा के नीचे की तरफ आपको दिखाता हूँ बॉक्स कॉन्टेंट्स। तो यहाँ पे एक वायरलेस चार्जिंग पैड मिल जाता है आपको देखने को, जो कि आपको फोन को मदद करने वाला वायरलेस चार्ज करने में, जहाँ पे टाइप सी का पोर्ट दिया गया है गाइस डेटा सिंकिंग के लिए। तो यहाँ पे फटाफट से मैं आपको आगे बढ़ के बताता हूँ। यहाँ पे आपको डेटा सिंकिंग केबल मिल जाती है जो कि आप देख सकते हो टाइप सी पोर्ट है, और साथ में आपको यहाँ पे ट्रैवल अडेप्टर भी दी गई है गाइस, जो कि आपको जैसा कि पता है ये फोन फोर्टी वाट के फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है, फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो काफ़ी अच्छी बात है कि आपको ट्रैवल अडेप्टर भी मिल जाती है बॉक्स में ही। तो यहाँ पे बॉक्स कॉन्टेंट्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको एक और सेक्शन देखने को मिल जाती है जिसमें कि आपको पता है नॉर्मली क्या कुछ देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे कुछ वारंटी कार्ड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और एक सॉफ्ट सिलिकॉन केस भी मिल जाता है, और साथ में आपको three point five M M headphone jack converter भी देखने को मिल जाता है, जैसा कि इसमें हेडफोन जैक तो नहीं मिलने वाला गाइस। तो फटाफट से बढ़ते हैं हमारे स्मार्टफोन की ओर। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसा कि ये चाइनीज वेरिएंट है, लेकिन गाइस आपको यही सेम टू सेम इंडिया में भी देखने को मिलेगा, मतलब कि आप यही इंडियन वेरिएंट समझ सकते हो। यहाँ पे अगर बात करें फोन के specs के बारे में तो यहाँ पे जो मेन चीज़ है, जो सारा स्मार्टफोन निर्भर है इसके ऊपर, इसका जो डिस्प्ले है काफ़ी ज़्यादा फैंटास्टिक है गाइस। तो यहाँ पे डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पे seven point nine two inches का ओलेड डिस्प्ले मिल जाता है। जहाँ पे रेजोल्यूशन के बारे में बात करें तो यहाँ पे two zero eight eight cross two two five zero four K display देखने को मिल जाता है, जो कि फोर के रेजोल्यूशन के साथ में आता है। यहाँ पे Xiaomi बोल रहा है गाइस फोर डी सराउंडिंग display, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो सारा तरफ डिस्प्ले ही आपको देखने को मिलेगा, सिर्फ बीच में आपको यहाँ पे सफायर का प्लेट देखने को मिल जाता है जिसमें कि काफी कुछ यहाँ पे सिचुएटेड है। तो यहाँ पे ये स्मार्टफोन को देखने के बाद आपके मन में काफी सारे सवाल आ रहे होंगे कि इसका स्पीकर कहाँ पर है, बटन कहाँ पर है। तो स्पीकर के बारे में बात कर लो, जैसे कि आपको वीवो के एपेक्स में देखने को मिला था, स्क्रीन के अंदर ही यहाँ पे आपको सराउंडिंग स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपको स्क्रीन को वाइब्रेट करके आपको सुनने में मदद करता है, जो कि अगेन काफी ज्यादा अच्छी टेक्नोलॉजी निकल कर आती है। यहाँ पे बटन्स के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे प्रेशर सेंसिटिव बटन यूज किया गया है दोनों ही साइड में, जैसे कि दोनों का साइड का जो फ्रेम है जो कि यहाँ पे आपको स्क्रीन ही मिलता है उसी में प्रेशर सेंसिटिव बटन्स देखने को मिल जाते हैं जो कि कस्टमाइज है गाइस। तो यहाँ पे फोन के प्रोसेसर एंड परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आपको पीछे के साइड में जो मेटल स्ट्रिप दिख रही है इसी में आपको प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे यूज किया गया Snapdragon eight fifty five plus वाला प्रोसेसर, जो कि गाइस आता है ट्वेल्व जी बी रैम के साथ। और यहाँ पे स्टोरेज की बात करें तो फाइव ट्वेल्व जी बी आपको स्टोरेज देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे स्टोरेज टाइप की बात करें तो U F S three point one का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्लेजिंग फास्ट है। तो यहाँ पर अगर बात करें फ़ोन के कैमरास के बारे में तो गाइज यहाँ पे मैं आपको बता दूं पीछे के साइड में जो आपको स्ट्रिप देखने को मिल जाता है इसमें कुछ आपको मिल जाता है कुल तीन कैमरास, जहाँ पे एक सौ आठ मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है, बीस मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है, ट्वेल्व मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है। और यही सारे तीन कैमरास भी आपको सेल्फी के लिए ही देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा सेम। तो यहाँ पे सेल्फी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में आने वाली है, मतलब कि एक सौ आठ मेगापिक्सल का पहला स्मार्टफोन होगा जो कि आपको सेल्फी क्लिक करने को देगा एक सौ आठ मेगापिक्सल वाले सेल्फी कैमरा से। यहाँ पे बैटरी के बारे में बात करें तो four zero five zero M A H की बैटरी देखने को मिल जाती है, मतलब चार हज़ार पचास एम ए एच की बैटरी मिल जाती है, जहाँ पे फोर्टी वाट का फास्ट चार्जर देखने को आपको मिल जाता है बॉक्स में ही, जो कि अगेन काफ़ी अच्छी बात है। तो बस गाइस ये था कुछ इसका छोटा सा एक अनबॉक्सिंग और यहाँ पे सारा कुछ ओवरव्यू जो कि मैंने आपको दे दिया है। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करना। लेकिन फाइनली बात करें फ़ोन के प्राइसिंग के बारे में एंड लॉन्च डेट के बारे में, जो कि इंडिया में कब तक आ सकता है, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इंडिया में आने में इसको थोड़ा भी टाइम है। लेकिन प्राइसिंग के बारे में बात करें तो इंडिया में टू लाख से लेकर टू पॉइंट फाइव लैक्स तक ऊपर के प्राइस तक जा सकता है गाइज, मतलब टू पॉइंट फाइव लैक्स के अराउंड आप समझ सकते हो, इसी प्राइस रेंज में आपको ये फ़ोन देखने को मिलेगा और काफ़ी लिमिटेड होगा गाइज, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फ़ोन है। तो बस गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना। अगर वीडियो ये पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और हो सके तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसी फैंटास्टिक वीडियोस मैं आप सभी के लिए डेली अपलोड करता हूँ। तो मिलता हमारे नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक ले टेक केयर, गुड बाय।